तेरे चर्णों में प्रणा प्रिश्ना चर्णों में प्रणा तेरे चर्णों में प्रणा मुख्रिश्ना चर्णों में प्रणा धरा पर पाप बढ़े जब वोगों के रूप में आई ब्रम्ह के दर पर पहुची व्यथा अपनी सुनाई ब्रम्हा धरती को लेकर कैलाश के परवत पहुचे शिव को सब कुछ बत लाया भूले कुछ देर को सूचे धरती तुम निश्चित हो जाओ करेंगे हम समधान तेरी चर्णों में प्रणा मुख्रिश्ना चर्णों में प्रणा ब्रम्हा और शिव जी दोनों जाकि विश्णू से बोले धरा पर जाना होगा पाप से धरती डोले यदू कुल वन्ष में जाकर देव पैदा होंगे सब आओ वसु देव की घर मिश्णू जी भूले थे तब धरा पे अन्ष पहुचाया देवोने धरा पे अन्ष पहुचाया देवोने मिश्णू का कहमान तेरे चर्णों में प्रणाम खृष्णा चर्णों में प्रणाम देव की वसु देव की तभी शादी हुई थी महल को जाने लगे तब आकाश वाणी हुई थी देव की कगरभ आठवा काल कंस का भन जाए सुनके बात कोस की कंस गया थगब राए गुसे में फिर बढ़ा वो आगे देव की किले ने जान तेरे चर्णों में प्रणाम तृष्णा चर्णों में प्रणाम जो संतान हो मेरी मैं दे कर तुमको जाँ देव की को मत मारो मैं बस इतना चाहूं वसु देव की बाते कंस फिर मान गया था दोनों जाओ महल में उसने ये कहा था एक वर्ष में ले कर बेटा वसु देव गया था तेरे चर्णों में प्रणाम तृष्णा चर्णों में प्रणाम देख वसु देव का सत्य कंस खुश हो गया ले जाओ बेटा अपना कहके उसको दे दिया आठवा बेटा हो जब लेकर उसको आना उदारता देख कंस की खुशी का रहा न ठिकाना बेटे को गोदी में उठा के वसु देव ने किया प्रश्थान तेरे चर्णों में प्रणाम तृष्णा चर्णों में प्रणाम नारद तुरंत धराबे कंस से पहुचे मिलने बेटा क्यों लोटा दिया वो तो लगे ये कहने ग्रज में सार देवता है अवतार में आए इन में काल कौन सा ये तू जान ना पाए नारद की तब बात को सुन के दूतों को दिया फरमान तेरे चर्णों में प्रणाम तृष्णा चर्णों में प्रणाम देव की वसू देव को जाओ बंदी बनाओ बालक पैदा होते ही पास मेरे ले आओ जन्म लेते ही बालक कंस पटक के मारे नीर बहाए देव की ना सुनी जाए चितकारे होनी को कोई टाल सके ना होनी बड़ी बलवा तेरी चर्णों में प्रणाम तृष्णा चर्णों में प्रणाम आठवे गरभ से जन में घरा पे क्रेश्ण आये जेल के खुल गए ताले कोई रोक न पाए तोकरी में नारायण वसुदेव चले लेकर शेश नाग वने छाता वर्शा हो रही भयंकर गोकुल नगरी पहच गए थे श्रे क्रेश्ण भगवान तेरी चर्णों में प्रणाम तृष्णा चर्णों में प्रणाम ये शोदा की कन्या को लेके वसुदेव ची आये कन्या रोने लगी जब दूत कंस को बुलाए कंस जब लगा मारने आकाश में बाली का उड़ गई जन्म हुआ तेरे काल का कहकर हसने लग गई मोत कडर लग कंस को सताने मोठी में आ गई जा तीरी चर्णों में प्रणाम त्रिशना चर्णों में प्रणा जन्म का उत्सव मनाया वो कुल गया सजाया ग्रज का कणकण महके प्रक्रती को आनंद आया नंद बाबा हर शाये बुधन और रतन लुटाये गोका दान की आ गया देव पितरों को मनाये देव तजिन के दरश को तरसे नंद घर आये भगवान तीरी चर्णों में प्रणा मुख्रिशना चर्णों में प्रणा उत्ना कंस ने बुलाई कहा नंद के घर जाँ स्तरों पे विश लगा के क्रिशना को दूध पिलाओ नंद के घर में जाके उत्ना दूध पिलाए काल बन करके क्रिशना छाती पर चड़ जाए प्राण पखेरू उडगए उसके पहुची वो शमशा तीरी चरणों में प्रणा मुख्रिशना चरणों में प्रणा वर्णा व्रत नाम का दानव घुकुल में आया बया को दिखे नललला अन्हेरा उसने फैलाया गलादा नव का दबाया धरा पे उसे गिराया आखे उसकी निकल गई कुछ भी बोलना पाया क्रिशना को वो मार न पाया कोशिष हुए न ता तीरी चरणों में प्रणा मुख्रिशना चरणों में प्रणा एक दिन प्यारे काना भर भर माटी खाए शिकायत ग्वालों ने की मैया रही धमकाए जट से बोले काना मैं कब माटी खाई खोल के मुह को अपने स्रिष्टी सारी दिखाई देख यशुदाथी चकराई सत्य से अंजाई तीरी चर्णों में प्रणा मुत्रिष्णा चर्णों में प्रणा एक दिन लल्लक मैया गोद में दूध पिलाए दूध चूले पे उबले मैया देखने जाए क्रोध में आके लल्ला फूडे सारे भासन ग्वालों में बाट दिया था निकाल के सारा माखन दही माखन मेरा किसने गिराया या शोदा हुई है राण तेरे चर्णों में प्रणाम खृष्णा चर्णों में प्रणाम क्रोध में मैया ले तब प्रिष्ण को बांधना चाहा रसी रह गई छोटी कान्हा बंध ना पाया है रानी हुई मैया को क्यूं मैं बांध न पांग देखके सोचे कान्हा मैं खुद ही बंध जांग उखल से फिर बांध मयाने हो करके परशान तीरी चरणों में प्रणाम क्रिष्णा चरणों में प्रणा उखल से बंध के कान्हा खीच उखल ले जाए दो पेडों के बीच में उखल दिया फसाए यमलार जुन पेडों को धरा पेखा गिराया मानव रूप में आए खुबेर के बेटे बताया शाप से उनको दिलादी मुक्ती करे हाथ जोड के प्रणा तीरी चरणों में प्रणाम क्रिष्णा चरणों में प्रणाम वच्सा सुरदानव था बच्छडा बन करके आया कैथ के पेड में फैका खूच से था गुमाया बका सुर्ब गुला बन कर नदी के थट पर आया पाड कर चोच कोस की यम का द्वार दिखाया दैत्यों का उन्धार कर दियां हरी की शक्ति महा तीरी चरणों में प्रणाम अधा सुर्दैत्य एक दिन अजगर रूप में आया बल देव किशन और सब वालों को था खाया काना ने तब अपने तन को था बढ़ाया दम घुटने लगा और सास वो लेना पाया ग्वाल बाल सब वहर उगल दिये निकले उसके प्रण तीरी चरणों में प्रणाम किशना चरणों में प्रणाम इंद्र ने कहर मचाया गोवरधन फिर था उठाया मन्शिधर कनहिया तो फिर गिरधर कहलाया कालिया मरदन करके नाग थो पार उतारा हर विपता से बचाया गोकुल का बना सहारा मुश्किल चाहे कितनी बड़ी हो मुश्किल चाहे कितनी बड़ी हो कल में करे समधा तीरी चरणों में प्रणाम किशना चरणों में प्रणाम चांदनी जगमग जगमग बेल चमेली चमके खुएरा धामत बाली रूप उसका है धमके कानह तो मुरली बजाए गोपिया नाच दिखाए प्रेम में बंध के वो तो आनद में जुमे गाए रास रचाए यमना तट पर यमना तट पर लगा कानह में ध्या तीवे चरणों में प्रणाम किशना चरणों में प्रणाम भेजा कंस निस देशा अक्रूर ने कह सुनाया मथुरा में खुष्टी का आयो जन करवाया पहुचे मथुरा में तो गोपुलवासी सारे बलदेव नंद बाबा संग में नंद दुलारे क्रेश्ण को मरवाने की कंस में करली तयारी तमा तीरे चर्णों में प्रणाम खुष्णा चर्णों में प्रणाम मिली एक कुबजा दासी मथुरा के उकवन में उधार किया किष्णा ने खुषी आई जीवन में हाथी ने कर दिया हमला कृष्ण ने उसको मारा चाणूर को धूल चटाई वो भी किष्णा से हारा कुष्टी के दंगल में फिर तो हुआ बड़ा धमसा तीरे चरणों में प्रणाम कृष्णा चरणों में प्रणाम कंस के बाल पकड़ कर। कृष्णा ने मंच से उतारा पटक पटक के उसको ठाधरती पे मारा देव करे फूलों की वर्षा सभी जन थे हरशाए तारण हारे जगत के मिटाने पाप थे आए गिरिधर नागर क्रिशन कनया जगत क करे कल्याल तीरी चरणों में प्रणाम क्रिशन चरणों में प्रणाम करे करे लागर प्रणाम प्रणाम यह जो प्रणाम प्रणाम झाल झाल